जय हिंद। हम बात करेंगे आज फॉरेस्ट गार्ड की, ठीक है, जो हमारे पच्चीस किलोमीटर की रनिंग होती है ना, हम उसके बारे में आज बात करेंगे, Forest guard running के बारे में बात करेंगे। और ये रनिंग बेसिकली 25 किलोमीटर, 24 किलोमीटर, 20 किलोमीटर भी कई जगह थोड़ा बहुत दो चार पाँच किलोमीटर का अंतर आ जाता है, उसके बारे में बात करेंगे आज डिटेल में। तुम्हें बताएंगे कि इसकी तैयारी के लिए हम क्या अप्रोच हमारी होनी चाहिए, हम किस तरीके से इस तैयारी को करना चाहिए, हमें किस तरीके से हमें इस रेस के लिए हमें खुद को तैयार करना है, ठीक है। सबसे पहली चीज़ इसमें समझने वाली है, देखो जब भी तुम लंबी रेस की तैयारी करते हो तो इसकी प्रैक्टिस डेली नहीं करनी होती है, ठीक है, डेली प्रैक्टिस नहीं करनी होती है, ठीक। जब भी तुम लंबी दौड़ की तैयारी करते हो तो ध्यान रखो, ये हमेशा ध्यान रखो ये कि कभी भी इस रेस के लिए बहुत हमें लंबी प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं होती, मतलब कि डेली प्रैक्टिस करने की जरूरत हमें नहीं है। क्यों नहीं है ज़रूरत, उसके पीछे रीज़न है। देखो जब लंबी दूरी की तैयारी करते हो तो उसमें क्या होता है कि जब हम प्रैक्टिस करते हैं तो उस दौरान दिक्कत ये आती है कि हम रिकवर नहीं हो पाते हैं, ठीक है। अब तुम आज 25 किलोमीटर दौड़ रहे हो, कल भी दौड़ रहे हो, डेली तुम उतना ही दौड़ते चले जा रहे हो, तो उससे दिक्कत यार ये हो जाएगी एक टाइम पे बॉडी का एक लेवल आ जाएगा जहाँ से बॉडी फटीक होने लगेगी और फिर वहाँ से रिकवर नहीं हो पाएगी। तो सबसे पहली चीज़, प्रैक्टिस हफ्ते में 3 दिन करोगे बहुत पर्याप्त रहेगी, इतना ही करना है तुम्हें, ठीक है। डेली प्रैक्टिस करने की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। दूसरी चीज़, स्टार्ट कैसे करें, ठीक है। दूसरा क्या है, स्टार्ट कैसे करें। देखो जब भी तुम्हें लंबी दूरी तैयार करनी हो, और जाहिर सी बात है अभी तक तो तुम दौड़े भी नहीं होगे इतना कभी जीवन में, तो हमेशा इंटरवल में रनिंग करो। मतलब कि इसमें सबसे पहली चीज़ क्या करोगे जब रनिंग स्टार्ट करो, सबसे पहली चीज़ या क्या करोगे, अपनी क्षमता समझोगे कि तुम्हारी कैपेसिटी कितनी है। क्या करोगे, अपनी क्षमता, कैपेसिटी तुम्हारी कितनी है। सबसे पहली चीज़ ये समझ ली कि हम इस कैपेसिटी से हम रनिंग कर सकते हैं, ठीक है, इतनी इतनी तेज़ी से हम दौड़ सकते हैं, सबसे पहली चीज़ ये हो गई, ठीक है। और दूसरी चीज़ क्या है कि जितनी कैपेसिटी है, मतलब इसी में जितनी कैपेसिटी है पहले 7 दिन या 10 दिन हमें सिर्फ उतना ही दौड़ना है, ताकि बॉडी एक रिदम पे आ जाए, ठीक है। स्टार्ट ऐसे ही कर रहा है कि जितनी हमारी क्षमता है पहले 7-10 दिन हम सिर्फ उतना दौड़ेंगे। दूसरी चीज़ स्टार्ट करने के लिए हम ये तुम्हें समझाना चाहते हैं कि बॉडी को डिहाइड्रेट मत होने देना, चाहे सर्दी हो चाहे गर्मी, ठीक है। जब भी रनिंग कर रहे हो बॉडी डिहाइड्रेट नहीं होनी चाहिए, मतलब कि पानी की कमी बॉडी में नहीं होनी चाहिए किसी भी लेवल पे, ठीक है। दूसरी चीज़ ये हो गई। तीसरी चीज़ हमें यहाँ पे क्या ध्यान रखनी है, तीसरी चीज़ हमें यहाँ पे ये याद रखनी है कि जब भी हम रनिंग की स्टार्टिंग है, जब हमारी स्टार्टिंग है तो कोशिश ये करनी है कि कम से कम 60 दिन, कम से कम 60 दिन रनिंग में देने पड़ेंगे मिनिमम, अगर तुम्हें इतनी लंबी तैयारी करनी है। और 60 दिन के पहले ये तैयारी नहीं हो सकती, इतना ध्यान रखना, ठीक है। हो सकती है तैयारी तो फिर ये हो सकता है कि तुम मतलब बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी तुम्हें रनिंग में आगे चल के, खैर उसके बारे में कभी बताएंगे तुम्हें। तो 60 दिन मिनिमम तुम्हारा जब भी रनिंग स्टार्ट करो ये दिमाग में गोल होना चाहिए कि 60 दिन हमें चाहिए ही चाहिए, ठीक है। दूस-, अगली बात यहाँ पे करते हैं, देखो जो हमारा ऑल्टरनेट चलता है ना, जैसे कि आज हम आज हम इतनी रनिंग कर रहे हैं, कल का छुट्टी है, जैसे कि हमने कहा कि ऑल्टरनेट करनी है, हफ्ते में रोज़ रनिंग नहीं करनी होती, तो उसके लिए क्या करना है हमें, हमें करना सिंपल सा यार ये है कि जिस दिन भी हम रनिंग नहीं कर रहे हैं, हम जिस दिन रनिंग नहीं कर रहे हैं, ठीक है, उस दिन हमारा कोशिश ये होनी चाहिए, जिस दिन भी हम रनिंग नहीं कर रहे हैं उस दिन हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हम स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करें, थोड़ी बहुत वार्म अप करें, स्ट्रेचिंग करें, बाकी की जितनी भी एलिमेंट्स हैं उस पर ध्यान दें, ठीक है। और ये चीज़ें बेसिक हैं, ये जो जिन तुमको याद रखनी है, एकदम बेसिक चीज़ें हैं कि इनसे ही हो के लंबी दूरी की दौड़ हो पाएगी, वरना नहीं हो पाएगी, ठीक है। आखिरी बात अगर हम यहाँ पे ये करें तो सबसे मेन इंपॉर्टेंट हो जाती है यहाँ पे डाइट, ठीक है। डाइट इसका मतलब आपको ये समझना है कि लंबी दूरी दौड़नी, इसका मतलब ये नहीं कि दिन भर खाते रहोगे, ठीक है। इस चीज़ को भी थोड़ा सा कंसीडर करना कि लंबी दूरी दौड़नी है, इसका मतलब ये नहीं कि दिन भर कुछ भी चबाते रहोगे, उससे कुछ नहीं होने वाला है। क्या करना है वो समझते हैं। देखो आखिरी चीज़ यहाँ पे ये है, डाइट में बैलेंस होना चाहिए, जिसमें कि जब रनिंग करने जा रहे हो तो कार्ब्स थोड़े से हाई होने चाहिए बस। आप जो डाइट घर में ले रहे हो, जो खा रहे हो वो खाओ, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ज़्यादा मत खाने लगना कि इतनी लंबी दूरी दौड़नी तो ज़्यादा खा लें। बस कोशिश ये करना एक बैलेंस डाइट होनी चाहिए, प्रोटीन का फैट। और जब रनिंग करने जा रहे हो तो जो प्री रनिंग मील होती है उसमें कार्बोहाइड्रेट थोड़े से हाई होने चाहिए, दैट्स इट. इसके अलावा बाकी के जो सप्लीमेंट की जरूरत पड़ेगी वो हम किसी नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। आज के वीडियो में बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए Ram Ram, जय हिंद।